और इसी बीच स्कूलों में धमकी भरे ईमेल पर बड़ा खुलासा हुआ है। ये बड़ी खबर आपको बता दें, आईएसआई की साजिश के तहत दहशत फैलाने की कोशिश की गई है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। पाकिस्तान और चीन की साजिश का शक जताया जा रहा है। दिल्ली एन सी आर के स्कूलों को जो मेल भेजा गया था उसमें यह खुलासा हुआ है। सूत्रों के हवाले से बता रहे हैं कि आईएसआई के जरिए दहशत फैलाने की कोशिश की गई। स्कूलों को बम से उड़ाने की धमकी दी थी। सुबह चार बजे से लगभग मेल आ, जा, मेल किए गए थे सभी स्कूलों को। लगभग पचास से ज्यादा स्कूल थे और इसमें बड़ा खुलासा हुआ है।
मॉस्को से स्कूल में धमाके का ईमेल, मास्टरमाइंड का मिला सुराग, पाक की साजिश, चीन का प्लान, बम निरोधक दस्ता, दमकल की गाड़ियां, एम्बुलेंस, स्कूलों में सर्च अभियान और डरे सहमे बच्चे। तस्वीरें बुधवार की हैं जब दिल्ली एन सी आर के कई स्कूलों को खाली कराने के बाद बम का पता लगाने के लिए बारीकी से कोने कोने की तलाशी ली गई। दिल्ली को आखिर कौन दहलाना चाहता था, कौन पैनिक फैलाना चाहता था? बम होने की धमकी से दिल्ली एन सी आर के स्कूलों में हड़कंप मचा था, लेकिन चप्पा चप्पा खंगालने के बाद भी बम की सूचना फर्जी निकली, क्योंकि सभी स्कूलों में अच्छी से जांच पड़ताल के बाद भी कुछ नहीं मिला था। लेकिन अब सवाल ये था कि आखिर ये हरकत किसने की, कहां से स्कूलों में बम की धमकी का ईमेल आया और कौन इस साजिश का मास्टरमाइंड है?
हमारे द्वारा सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है, किसी भी प्रकार की कहीं कोई दिक्कत नहीं है। हर जगह जाकर के चेकिंग कराई गई है। हमारी साइबर टीम अपनी जांच कर रही है और जांच के आधार पर ही कार्रवाई की जाएगी।
वो अभी बोले कुछ नहीं है, होक्स कॉल है। क्या जांच रहे हैं? क्या जांच होगी कम, होक्स कॉल है। हाँ, होक्स कॉल है, होक्स कॉल है।
सवाल एक साथ खड़े हुए तो फिर जवाब भी जांच में जुटी पुलिस और सुरक्षा एजेंसियों ने ढूंढ निकाला। मामले में बड़ा और चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। स्कूलों को मिली धमकी भरे ईमेल का रूस, पाकिस्तान और चीन कनेक्शन सामने आया है। जांच एजेंसियों को शक है कि आईएसआई के इशारे पर आईएसआईएस मॉड्यूल ने इसकी साजिश रची। चीन का नाम आने के पीछे की वजह सर्वर का बेहद मजबूत होना है। दिल्ली एन सी आर के स्कूलों को सवारिम at the rate mail dot R U email I D से ईमेल भेजा गया। Mail dot R U Russia web mail service है और आईएसआईएस भी पहले स्वरायम नाम का इस्तेमाल कर चुका है। स्वरायम अरबी शब्द है और इसका मतलब है तलवारों का टकराना। इस शब्द का इस्तेमाल दो हज़ार चौदह से पहले इस्लामिक स्टेट की ओर से इस्लामिक प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए किया जाता रहा है।
साजिश की तह तक जाने के लिए इंटरपोल की मदद ली जा रही है, क्योंकि जांच एजेंसियों को लगता है कि ये किसी की सिर्फ शरारत भर नहीं है, बल्कि किसी बड़ी साजिश के पहले की तैयारी हो सकती है। Bureau report, Republic Bharat.
P M Modi आज गुजरात दौरे पर रहेंगे। गुजरात में चार जनसभाओं को संबोधित करेंगे। पहली सभा सुबह ग्यारह बजे आणंद के शास्त्री ग्राउंड में होगी। दूसरी सभा बडवाड़ में करेंगे। इसके बाद जूनागढ़ और जामनगर में रैली को संबोधित करेंगे।
गृहमंत्री अमित शाह यूपी के दौरे पर रहेंगे। बरेली, बदायूं और सीतापुर में जनसभा को संबोधित करेंगे और इसके बाद लखनऊ में पांचवें चरण की सीटों की तैयारियों को लेकर संगठनात्मक बैठक करके लोकसभा की तैयारियों की समीक्षा करेंगे।
यू पी के सी एम योगी आदित्यनाथ आज सैफई परिवार के गढ़ वाली मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र में रोड शो करेंगे। बी जे पी प्रत्याशी जयवीर सिंह को जिताने की अपील करेंगे। रोड शो के बाद एटा और फिरोजाबाद में चुनावी जनसभा करेंगे।
पीएम मोदी वाराणसी से तीसरी बार करेंगे नामांकन, तेरह मई को दाखिल करेंगे पर्चा। वाराणसी से दो बार सांसद रह चुके हैं पीएम मोदी।
अमेठी और रायबरेली में नामांकन भरने की कल अंतिम तारीख है। कांग्रेस में दोनों सीटों को लेकर लगातार मंथन जारी है।
राजस्थान के अजमेर में लोकसभा चुनाव के लिए रीपोलिंग आज सुबह सात बजे से शाम पांच बजे तक होगा मतदान। अजमेर लोकसभा सीट के से एक बूथ पर पोलिंग पार्टी की गलती के कारण फिर से आज लोकसभा चुनाव का मतदान।
कांग्रेस से निष्कासित संजय निरुपम की शिवसेना शिंदे गुट में जल्द होगी वापसी। कांग्रेस ने संजय निरुपम को अनुशासनहीन नेता और पार्टी विरोधी बयानों के लिए छह साल के लिए निष्कासित कर दिया था। निरुपम तीन मई को अपने सभी साथियों के साथ शिवसेना शिंदे गुट ज्वाइन करेंगे। सी एम एकनाथ शिंदे ने पार्टी पदाधिकारियों के साथ बैठक के बाद जानकारी दी।
यू पी के गाजीपुर में सपा प्रत्याशी अफजाल अंसारी का बड़ा बयान। अफजाल ने माफिया मुख्तार अंसारी की तुलना देश के शहीदों से कर दी। अफजाल ने सुखदेव, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद से मुख्तार अंसारी की तुलना कर दी।
राहुल गांधी की तारीफ करते नजर आए पाकिस्तान के पूर्व मंत्री चौधरी फवाद। बी जे पी ने फवाद चौधरी के पोस्ट पर कांग्रेस को घेरा। बी जे पी ने कहा कांग्रेस का हाथ पाकिस्तान के साथ।
यू पी के मुजफ्फरनगर में पुलिस और शातिर चोर गिरोह के बीच मुठभेड़ हो गई। दो शातिर चोर गोली लगने से घायल, तीसरा साथी पुलिस को चकमा देकर फरार हुआ। घायलों से तमंचा, बाइक और दो लाख की नकदी बरामद हुई।
और इस बीच ये बड़ी खबर सामने आ रही है, उधमपुर कठुआ में एंटी टेरर ऑपरेशन लगातार जारी है। पिछले पांच दिनों से ये ऑपरेशन चल रहा है। ऑपरेशन में वायुसेना को शामिल किया गया है। वायुसेना के ड्रोन से सर्विलांस की मदद दी जा रही है। तो ये तस्वीरें भी सामने आई हैं जब पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन चल रहा है। एंटी टेरर ऑपरेशन ये जारी है लगातार पांच दिनों से उधमपुर कठुआ क्षेत्र में, क्योंकि यहां पर आतंकियों की घुसपैठ देखी गई थी और इसी के चलते चप्पे चप्पे पर ये देखिए घने जंगल है और यहां वायुसेना की टुकड़ी शामिल की गई है इस ऑपरेशन के। और इस ऑपरेशन की मदद से इन घने जंगलों में पैनी नजर रखी जा रही है ताकि कोई भी आतंकी यहां पर छिपा ना बैठा हो। तो पिछले पांच दिनों से लगातार ये ऑपरेशन लगातार जारी है। वायुसेना के ड्रोन से, सर्विलांस से, तमाम तरह से यहां पर देखिए लगातार ये ऑपरेशन किया जा रहा है।
और कांग्रेस छोड़ने के बाद संजय निरुपम ने तय किया नया सियासी ठिकाना। क्या है पूरी खबर, एक मिनट में आपको दिखाते हैं।
हाल ही में कांग्रेस से इस्तीफा देने वाले संजय निरुपम ने आखिरकार अपना नया सियासी ठिकाना तय कर लिया। संजय निरुपम सी एम एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना में शामिल होंगे। शिवसेना में वापसी को संजय निरुपम ने अपनी घर वापसी करार दिया।
परसों मैं अपने सभी साथियों के साथ शिवसेना में दोपहर बाद कोई एक टाइम तय होगा, मुख्यमंत्री जी की उपस्थिति में प्रवेश करूंगा। हाँ, प्रवेश करना मतलब ज्वाइन करना ही होता है। जब पार्टी ज्वाइन करेंगे तो पार्टी के जितने भी उम्मीदवार होंगे, सारे उम्मीदवारों के लिए जोरदार तरीके से प्रचार किया जाएगा और शिवसेना का एक एक उम्मीदवार चुनकर के आए, इसके लिए पूरा प्रयत्न किया जाएगा।
हालांकि संजय निरुपम ने यह भी साफ किया कि वो इस बार का चुनाव नहीं लड़ेंगी और शिवसेना उम्मीदवारों को जिताने के लिए काम करेंगी। Bureau report, Republic Bharat.
और इधर नई दिल्ली की जनता लोकसभा चुनाव को लेकर क्या हिंट दे रही है, देखिए हमारे सहयोगी लोमस की रिपोर्ट।
चुनावी सरगर्मी तेज हो चुकी है और अभी हम नई दिल्ली में मौजूद हैं। क्या इस बार रुख है? अगर बात करें, आपका हिंट किस तरीके से है और साथ ही कितने सीटें एन डी ए को आएंगी और साथ ही जो विपक्ष है वो कितने सीटों पे आएगा?
मोदी जी ने नारा दिया चार सौ बार, तो अब की बार चार सौ बार ही होगा।
नई दिल्ली में अगर हिंट आपकी जानी तो
ये बांसुरी स्वराज जी कंफर्म है, बिल्कुल कंफर्म है। हाँ, और बहुत भारी बहुमत से।
एन डी ए को कितने सीटें आएंगे और साथ ही अगर नई दिल्ली की बात करें, नई दिल्ली लोकसभा क्षेत्र की बात करें, क्या लगता है आपको, क्या उम्मीद है, क्या हिंट है आपको?
नई दिल्ली लोकसभा हम कम से कम पाँच लाख से ज़्यादा विनिंग करके आ रहे हैं। हमें जो एक भ्रष्टाचारी और करप्ट सोमनाथ भारती मिला है कि जिसके सामने हम सोच ही नहीं रहे कि उससे हम लड़ रहे हैं। ये एक तरफा जीत है, इसमें सोचने और विचारने का कोई मुद्दा ही नहीं है।
क्या लगता है नई दिल्ली लोकसभा सीट से अगर बात करें तो क्या हिंट रहेगा?
नई नई दिल्ली लोकसभा क्षेत्र में आप अगर घूमेंगे तो आपको स्वयं ही एहसास हो जाएगा, भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी एक कद्दावर प्रत्याशी है। बोलने की शैली, काम करने की शैली, अपना व्यवहार और पारिवारिक बैकग्राउंड कहीं भी विरोधी प्रत्याशी के साथ मैच नहीं करता।
पहले मीनाक्षी लेखी इस सीट से लड़ती थी, लेकिन अब बांसुरी स्वराज को उम्मीदवार के रूप में खड़ा किया है। क्या उम्मीद है आपको, क्या हिंट है
जी, ये उनके अधूरे कार्यों को और आगे बढ़ाएंगी और जो ये जनता त्रस्त हो चुकी है इस बेईमान सरकार के द्वारा, उससे भी निजात दिलाएंगी।
दिल्ली लोकसभा सीट से?
हम हम इस बार जीतेंगे पूरे आठ लाख वोटों से।
क्या उम्मीद लगता है? क्या आपको क्या हिंट है, क्या एन डी ए को कितने सीटें आएंगी और साथ ही अगर नई दिल्ली लोकसभा क्षेत्र की बात